क्या कॉंग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिन होंगे कमनलाथ? क्या बीजेपी का दामन थामेंगे चिंदवारा सांसर नकुलाथ? क्या बीजेपी के साथ मिलकर खिचड़ी पका रहे कमनलाथ? ये तीन सवाल मद्वर्देश की सियासी फिजाओं गूंच रहे हैं लेकिन इसके जवाब किसी के पास नहीं है वो कहते हैं ना बिना आग के धुआ नहीं उठता इन सवालों के धुए के पीछे कॉंग्रेस के राज्टिप्यों का आलोग शर्मा की बयान का एहम दोर दे यह बयान आग की तरह इस तरह फैला कमनलाद के कॉंग्रेस छोड़ने की अफ्वाहें धुए की तरह चारो तरफ फैल गए कोई मतलब कहने में कोई गुरेज नहीं है कहीं ना कहीं कमनलाद जी के जितने 5-6 साल के किरिया कलाब रहे कहीं ना कहीं ऐसा दिखता है कि कोई बीजेपी से सांट गांट तो नहीं की तो सुना आपने आलोक शर्मा का ये बयान फिलहाई जमकंत सुर्खियां बटो रहा है उन्हें इस बयान बाजी के लिए कॉंग्रेस ने नोटिस दे कर दो दिन में जवाब भी मांगा है लेकिन ये बयान और अफ्वा है अचानक सामने नहीं आई इसके लिए आपको 45 दिन पीछे चलना होगा 3 दिसंबर 2023 ये वो तारीक है जब मद्रप्रदेश विधान सवा चुनाओं के परिणाम भूशित हुए इस चुनाओं में कॉंग्रेस को करारी शिकस्त मिली और इसके दो दिन बाद कमलाथ अचानक विदीश दोरे पर निकल गए इस बीच कमलाथ के हाथ से प्रुदेश अध्यक्ष का पत जाता है PCC पत के अध्यक्ष पर जीतू पटवारी की ताज़ पूशी होती है और तो और कॉंग्रेस के कई बड़े कारिकरम भी होते हैं लेकिन कमलाथ पार्टी के इन सभी कारिकरमों से नदारत रहते हैं इसके बाद प्रस जन्वरी को कमलाथ की भूपाल वाप्ची होती वो विधायक पत की शपत लेने विधान सभा पहुचते हैं उनसे पूछा जाता है कि आपको PCC चीज के पस पार्टी ने हटा दिया है पर आप क्या कहीं तो उनका जवाब होता है या आप उनसे यानि कॉंग्रेस आलाकामान से पूछिए शबत लिए मुझे प्रदेश की सेवा करने का एक और मौका मिला है इसके बाद कमलनात और प्रधान मंत्री नरेंद मूदी के बीच मुलाकात खुनी की खबरे सामने आती सूतरों के मुताबिक और कमलनात प्ये मोदी से मिलने के लिए समय मांगते हैं लेकिन इन सब के वीज मद्रदेश के मुख्य मंत्री मोहणियादव अचानक कमलनात से मिलने पहुँच जाते है कॉंग्रेश बीजेपी की तरफ से इस मुलाकात को सोजन में मुलाकात बताय जाता है लेकिन राजनीतिक जानकारों विमाने तो कमलनाथ और बीजेपी के भी जरूर कोई सियासी किछडी पक्ती नजर आ रही है मत परदेश की राजनीति में सक्री रहेंगे या दिल्ली की राजनीति में परदेश की 28 सीटों पर बीजेपी का कबजा है इस साल होने वाले लोग सब अचुनाओं में बीजेपी मत प्रदेश में क्लीम स्वीप करने के मून में हाला कि बीजेपी के इस सपने में सबसे बड़ा रोड़ा कॉंग्रेस का गरचिंद वाड़ा है सियासी पंडितों की माने तो अगर कमलाज बीजेपी में शामिल होते हैं तो बीजेपी का मिशन उनके सपना पूरा हो सकता है झाल